रहीम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एप्लीकेशन ऑफ Electrostatics। Electrostatics की पहली एप्लीकेशन ज़ेरोग्राफी या फ़ोटोकॉपियर हम पढ़ चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में। आज जो एप्लीकेशन हम पढ़ेंगे वो है Inkjet printers। Inkjet printers क्या होते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शंस में कौन-कौन से इसके मेन पार्ट्स हैं और इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है और ये किस तरह से वर्किंग करते हैं, ये हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Inkjet printers क्या हैं? A printer which uses electric charge in its operation is called an inkjet printer. ऐसे प्रिंटर्स जो अपने वर्किंग में या ऑपरेशन में इलेक्ट्रिक चार्ज को यूज़ करते हैं Inkjet printers कहलाते हैं। इसकी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। इसकी कंस्ट्रक्शन में मेन पार्ट्स जो हैं वो नोज़ल ऑफ प्रिंटेड है with ink supply and pump, number 2 charging electrode है और नंबर 3 डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं। ये इसके मेन पार्ट्स हैं। आपको फिगर में Inkjet प्रिंटर जो है वो दिखाई दे रहा है। इसमें आपको प्रिंट हेड में उसकी इंक सप्लाई, उसके साथ अटैच्ड है पंप और पंप के ज़रिए इंक जो है वो नोज़ल, प्रिंट हेड की नोज़ल तक पहुंचेगी, वो आपको दिखाया गया है। दूसरा आपको चार्जिंग इलेक्ट्रोड दिखाए गए हैं। चार्जिंग इलेक्ट्रोड जो हैं वो इस तरह के इलेक्ट्रोड हैं जो कि अपने अंदर से गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स को चार्ज करेंगे जब ये ऑन कंडीशन में होंगे और उनको चार्ज नहीं करेंगे जब ये ऑफ कंडीशन में होंगे। इन चार्जिंग इलेक्ट्रोड का जो कंट्रोल है वो कंप्यूटर के पास है। चार्जिंग कंट्रोल जो है वो जो भी इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर से मिलेगी उसी तरह से ये ऑन और ऑफ हो जाएंगे। उसके बाद आपको डिफ्लेक्शन प्लेट्स जो है वो नज़र आ रही हैं। डिफ्लेक्शन प्लेट्स भी हमारी चार्ज प्लेट्स हैं। इनका काम क्या है कि अपने अंदर से गुजरने वाले चार्ज ड्रॉपलेट्स को ये डिफ्लेक्ट कर देंगी या डाइवर्ट कर देंगी। डाइवर्ट का करना है मोड़ देना। उन चार्ज पार्टिकल्स को डाइवर्ट कर देंगी जो हमें पेपर पे नहीं चाहिए। जब चार्ज पार्टिकल इसमें से गुजरेंगे वो डाइवर्ट होंगे और अपने वेस्ट रीजन में या वेस्ट बिन यानी गटर में जो है वो चले जाएंगे। और अगर uncharged particle, neutral particles deflection plates में से गुजरेंगे तो वो डिफ्लेक्ट या डाइवर्ट नहीं होंगे और स्ट्रेटली जाके पेपर को स्ट्राइक करेंगे। यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो हैं इसके, इसकी वर्किंग के वो देख लेते हैं। सबसे पहले the inkjet pointer ejects a thin stream of ink while shuttling back and forth across the paper. ये पेपर पे बैक एंड फोर्थ या आगे पीछे मूव करता है और थिन स्ट्रीम ऑफ इंक जो है वो सप्लाई करता है। अब इस ink is forced of a small nozzle and breaks into extremely small droplets. जैसा कि आपने देखा कि इंक जो है वो सप्लाई के बाद पंप से गुजर के नोज़ल में पहुंच जाती है और वो प्रिंट हेड का नोज़ल है और वो क्या करेगा, इस इंक को स्मॉल ड्रॉपलेट्स में, एक्सट्रीमली स्मॉल ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर देगा।
अब ये ड्रॉपलेट्स का आगे जो पाथ है, आपने फिगर में देखा कि उन्होंने ड्रॉपलेट्स ने नोज़ल से निकलने के बाद वो चार्जिंग इलेक्ट्रोड पे जाना है। तो अब during their flight the droplets pass through two electrical component. सबसे पहले वो चार्जिंग इलेक्ट्रोड पे से गुजरेंगी और फिर उसके बाद डिफ्लेक्शन प्लेट्स पे से गुजरेंगी। When the printhead moves over the region of the paper which are not to be inked, the charging electrodes is left on. जब आपका प्रिंट हेड पेपर की उस रीजन पे होगा जो आपने इंक नहीं करना या प्रिंट नहीं करना, तो आपके चार्जिंग इलेक्ट्रोड ऑन पोजीशन में आ जाएंगे and gives the ink droplets a net charge. और वो जो आपके ड्रॉपलेट्स उन चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स में से पास होंगे, क्योंकि ये ऑन कंडीशन में होंगे, तो ये उन ड्रॉपलेट्स गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स को भी चार्ज कर देंगे, यानी उनके ऊपर कोई नेट चार्ज जो है वो आ जाएगा। अब उन ड्रॉपलेट्स ने, इंक ड्रॉपलेट्स ने डिफ्लेक्शन प्लेट्स में से गुजरना है। नेक्स्ट स्टेप क्या है? The deflection plates divert such charge drops into a gutter. अब जब चार्ज ड्रॉपलेट्स इन डिफ्लेक्शन प्लेट्स में से गुजरेंगे तो डिफ्लेक्शन प्लेट्स इसको डाइवर्ट करेगी कहाँ? गटर में। ये वो इंक ड्रॉपलेट हैं जो हमें पेपर पर नहीं चाहिए। And such drops are not able to reach the paper. क्योंकि ये चार्ज ड्रॉपलेट्स हैं, ये हमें पेपर पे नहीं चाहिए, ये वो रीजन है जो हमें इंक नहीं करना, तो ये जो आपके चार्ज ड्रॉपलेट्स हैं ये पेपर तक स्ट्राइक नहीं कर सकेंगे, बल्कि उससे पहले जो गटर दिखाया गया आपको कंस्ट्रक्शन में, उसमें जो है वो चले जाएंगे या गिर जाएंगे। Whenever ink is to be placed on the paper, the charging control turns off the charging electrode. जब आपको इंक को पेपर पे प्लेस करना होगा तो आपके जो चार्जिंग कंट्रोल हैं वो इलेक्ट्रोड्स को ऑफ कर देंगे। चार्जिंग इलेक्ट्रोड यानी अब ऑफ कंडीशन में आ जाएगा। The uncharged droplets fly straight through the deflection plate and strike the paper. अब जब चार्जिंग इलेक्ट्रोड आपकी ऑफ कंडीशन में है तो उनमें से गुजरने वाले ड्रॉपलेट जो है वो अनचार्ज रहेंगे, यानी उनके ऊपर कोई चार्ज नहीं आएगा और वो न्यूट्रल रहेंगे। उसके बाद वो डिफ्लेक्शन प्लेट से जब गुजरेंगे तो उनके ऊपर कोई डाइवर्जन जो है वो नहीं होगी। डिफ्लेक्शन प्लेट उनके ऊपर कोई डाइवर्जन नहीं लगाएगी क्योंकि वो इस वक्त न्यूट्रल पार्टिकल्स हैं और वो स्ट्रेटली जाके स्ट्राइक करेंगे पेपर पे और वहाँ पे आपको जो है एक ख़ास प्रिंट जो कि आपको चाहिए था वो मिल जाएगा।